Maybe you should take it slow.
So guys स्वागत है आप सभी का यार एक और नई वीडियो के साथ मेरे चैनल पर जिसका नाम है टेक्नो शाइन और मैं हूं आपका दोस्त होस्ट और बड़ा वाला गोस्ट कुछ भी समझ लो। आ, मेरा नाम है vaibhav। सो गाइस जो भी लोग नए हैं उनको बता दूं इस चैनल पे क्या होता है। इस चैनल पे हम स्ट्रीम करते हैं, पीसी रिलेटेड कंटेंट डालते हैं, र्यूमर्स पे बात करते हैं, लीक्स पे बात करते हैं, जो तुम्हारे प्रोसेसर, जीपीयूज़ इन सब पे बात करते हैं हम, जो लीक्स निकल के आते हैं। और बहुत जल्द बहुत सारी वीडियोस आने वाली हैं, यहाँ थर्टी एट्टी पे वीडियो आने वाली है। और राइजन का जो अभी घमासान युद्ध चल ही रहा भाई इंटेल के साथ, तो उसमें भी जो राइजन के फोर थाउजेंड लुक्स, फोर थाउजेंड वाले लीक्स हैं वो भी मैंने डाल दिया है, उसकी वीडियो तो मैं आई बटन पे जाके मिल जाएगी, तो please check out that video also. And एक बार मेरा चैनल चेकआउट करो, अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करो। तो यार फटाफट से करते हैं आज की वीडियो शुरू। तो आज की वीडियो यार, आज की वीडियो का टॉपिक है कि Ryzen 5 3600 और 3600X भाई कौन सा लेना चाहिए। मैं पागल हो चुका हूँ, बहुत से लोगों ने भाई मेरे से पूछ लिया कि यार कौन सा लेना चाहिए। तो देखो आज की बात जो वीडियो है और आज की जो प्राइसिंग चल रही है दोनों की, हम उसके अकॉर्डिंगली कंपैरिजन करेंगे कि तुम्हें कौन सा लेना चाहिए। और आ, मैं ये सब सब चीज़ें बताऊंगा तुम्हें, ऑन पेपर भी बताऊंगा और अपना ओपिनियन भी बताऊंगा। तो यार प्लीज़ लास्ट तक देखना वीडियो, और बहुत ही अमेजिंग होने वाली है। तो चलो तो भाई पहले थोड़ा ऑन पेपर बात कर लेते हैं कि इनके जो स्पेक्स हैं वो है क्या, मतलब थोड़ा पता तो लगे भाई, जिनको नहीं पता है यार उसको तो पता लगे। तो दोनों ही प्रोसेसर भाई छः कोर बारह थ्रेड के साथ आते हैं। दोनों में ही जो एल टू कैच है वो थ्री एम बी है और एल थ्री कैच है वो थर्टी टू एम बी है। और दोनों ही जो तुम्हारे प्रोसेसर है वो up to D D R four M thirty two hundred megahertz तक सपोर्ट करते हैं। रैम को, रैम की बात चल रही थी यहाँ। और टी डी पी जो है वो थोड़ा, उसमें थोड़ा डिफरेंस है, वो तुम्हें Ryzen 5 3600X को देखने को मिलती है, वो है नाइन्टी फाइव what. और Ryzen 5 3600 के साथ जो तुम्हें टी डी पी मिलती है उसको कंज्यूम, जो कंज्यूम करती है वो है सिक्सटी फाइव what. और भाई इन दोनों को कंज्यूम करने के लिए जो तुम्हें out out of the box cooler में वो तुम्हें क्या बोलते हैं stock cooler मिलते हैं। तो Ryzen 5 3600 के साथ तुम्हें मिलता है रेज शेल्थ, और Ryzen 5 3600X के साथ जो मिलता है वो मिलता है रेज स्पायर। तो भाई दोनों में फ़र्क क्या है, बस इतना ही फ़र्क है, जो रेज स्पायर की जो हीट सिंक है वो थोड़ी बड़ी है, तो हीट डिसिपेशन थोड़ा जल्दी मतलब, मतलब ज़्यादा होता है, उससे ज़्यादा तुम्हारा प्रोसेसर कूल रहता है। और भाई देखो दोनों का टेम्परेचर बराबर ही रहने वाला है, क्योंकि जो प्रोसेसर दिए गए हैं वो टी डी पी के हिसाब से दिए गए हैं। नाइन्टी फाइव what consume भी तो करेगा थर्टी सिक्स हंड्रेड एक्स, तो भाई उस हिसाब से वो टेम्परेचर लगभग लगभग बराबर रहते हैं, तो कोई ज़्यादा ऊपर नहीं आते।
अब बात करते हैं भाई इनकी फ्रीक्वेंसी की। फ्रीक्वेंसी में दोनों में ही आ, सिर्फ और सिर्फ 200 मेगाहर्ट्ज़ का फ़र्क है, जहां तुम्हारा Ryzen 5 3600 3.6 से 4.2 तक रहता है बेस टू बूस्ट, और वहीं तुम्हारा Ryzen 5 3600X 3.8 से 4.4 रहता है। तो भाई ज़्यादा फ़र्क है नहीं। तो वहाँ पे तुम अगर तुम्हारी अच्छी खासी किस्मत रही तो तुम अच्छा खासा Ryzen 5 3600 को भी एक अच्छे खासे कूलर के साथ, यानी डीप डीप कूल का कूलर लो आप, नॉर्मल वाला नॉर्मल एयर कूलर भी लोगे तो भी आप अच्छे खासे से, अगर सिलिकॉन अच्छा हुआ, सिलिकॉन लेटरी रही, और अगर अब टेम्परेचर डाउन रख पाए थोड़े से, तो आराम से 4.4, 4.3, five Ryzen 5 3600 को आप आराम से कुदा दोगे बिना किसी दिक्कत के। तो अब बात करते हैं भाई इनकी थोड़ी बेंचमार्किंग के बारे में। देखो जो बड़े, मैंने तो बेंचमार्किंग नहीं की है, लेकिन जो बड़े अच्छे खासे, जैसे तुम्हारा हमारे बहुत बड़े एक आ, क्या बोलते हैं लेजेंड हैं, उनका नाम है द हार्डवेयर अनबॉक्स, उनके ही कुछ बेंचमार्क मैंने यहाँ पे उठाए हैं, तो प्लीज़ उनको चेकआउट करो। अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो cinebench r20 जो है उसमें सिर्फ और सिर्फ 80 मार्क्स का फ़र्क है, 80 स्कोर का, वो भी multi core में, जो कि मेरे हिसाब से जो प्राइसिंग चल रही है। देखो राइजन अगर 5 3600 तुम मार्केट में खरीदने जाओगे तो करीबन करीबन 15,800 के आसपास का मिल जाएगा। एम डी कंप्यूटर्स की प्राइसिंग उठाई है मैंने यहाँ पे, जो कि अभी के मुझे पता है, क्योंकि देखो बाहर मैं गया नहीं तो मुझे प्राइस की प्राइसिंग अभी नहीं पता है, लॉकडाउन चल रहा है और तुम लोग भी बाहर मत जाओ प्लीज़ प्लीज़, अगर जब तक कोई इम्पॉर्टेंट ना हो बिल्कुल ही तो प्लीज़ बाहर मत, तब तक बाहर मत जाओ। तो मैंने यहाँ पे एम डी कंप्यूटर्स की प्राइसिंग उठाई है, तो वहाँ पे अभी अगर आप जाके चेकआउट करोगे तो Ryzen 5 3600 आपको आराम से 15,800 के आसपास मिल जाएगा, और जो Ryzen 5 3600X है वो तुम्हें करीबन करीबन 18,400 के आसपास का मिलेगा। तो इन पे जो डिफ, डिफ, इनके बीच का जो डिफरेंस आता है वो करीबन अगर लगाएं हम 2600 रुपये का डिफरेंस आता है। तो 2600 रुपये में तुम्हें सिर्फ इतनी परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलना आउट ऑफ द बॉक्स बिना ओवरक्लॉक किए, मैं नहीं मानता कि वर्थेबल है। तुम, तुम लोग क्या ओपिनियन रखते हो? आ, मैं मेरे ओपिनियन के बाद तुम लोग अपना opinion please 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 इस कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, तो मैं उसे ज़रूर पढ़ूंगा और ज़रूर उस पर ध्यान दूंगा। यहीं बात कर लेते हैं भाई एडोबी प्रीमियर प्रो की। जब आप उसमें एक फोर के मतलब वीडियो सिक्सटी एफ पी एस की on the preset of H H point two six four, जिस पे हम मैं खुद अपनी वीडियोस रेंडर करता हूँ, उस पर करते हो तो करीबन करीबन 513 सेकंड्स लेता है Ryzen 5 3600X और Ryzen 5 3600 539। यहाँ पर आपको थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलता है।
हाँ, कहीं भी चले जाना भाई। देखो इन प्रोसेसर्स में जो अभी आप देख रहे हो ना, मल्टी देखो single core में घंटा भी ज़्यादा फ़र्क नहीं है, घंटा भी ज़्यादा फ़र्क नहीं है, लेकिन इसमें है, multi core में दिखेगा। multi core में तो आपको कहीं ना कहीं फ़र्क दिखेगा, क्योंकि जैसी फ्रीक्वेंसी बढ़ती है ना तो भाई पक्का थोड़ा दिखता है, पर वो वो भी वर्थेबल होना चाहिए भाई। छब्बीस सौ रुपये में सिर्फ अस्सी स्कोर बढ़ना कोई बड़ी बात नहीं है, और मैं नहीं मानता वो वर्थ होगा उसे देना। अब यार कुछ गेमिंग बेंचमार्क की बात कर लेते हैं। जैसे कि तुम देखो गेमिंग बेंचमार्क में घंटा में तुम्हें कोई फ़र्क नहीं देखने वाला अगर तुम ओवरक्लॉक ना करो तो। असासिन्स क्रीड ओडेसी को ही देख लो तुम, ओडेसी में सिर्फ और सिर्फ दो दो फ्रेम्स का फ़र्क है, तुम ध्यान से देखो। ऐसी यहाँ पे बैटलफील्ड फाइव को उठा लो, और सारी अल्ट्रा सेट क्वालिटी पे है ये प्रीसेट जितने भी हैं, यहाँ पे भी तुम्हें सिर्फ दो फ्रेम का फ़र्क देखने को मिल रहा है, चाहे वो मिनिमम में हो चाहे वो मैक्सिमम में हो, तो किसी में भी देख लो वो तुम्हें सिर्फ और सिर्फ दो फ्रेम का फ़र्क देखने को मिल रहा है। वहीं डिवीजन टू उठा लो, एक फ्रेम, सिर्फ एक फ्रेम। वहीं आप तुम shadow of the Tomb Raider उठा लो, सिर्फ और सिर्फ तीन फ्रेम, तीन दो तीन दो तीन दो। भाई क्या इससे क्या होगा, तुम छब्बीस सौ रुपये ज़्यादा दे रहे हो, ये तो सोचो कि उस वो चीज़ तुम उतना दे रहे हो तो तुम्हें तुम्हें मिलनी भी तो चाहिए। अब वो तुम्हें उतनी मिल नहीं रही, उल्टा बस इतना फ़र्क है कि तुम्हें कूलर दूसरा मिल रहा है। रही बात कूलर की, भाई छब्बीस रुपये में तुम अपनी एसएसडी ले सकते हो चाहो तो, अगर तुम्हारे पास एसएसडी नहीं है तो। भाई बहुत से बजट यूज़र्स सच बताऊं तो आ, कोशिश करते हैं कि स्थान के Ryzen 5 3600 पे एक्स एक्स पे आने की। मेरे साथ हुआ है, मैंने एक pc build बिल्डर थे, मतलब वो करना चाहते थे, वो आए कि वो मतलब कर वो जो प्रोसेसर लेना चाहते थे वो था Ryzen 5 3500, मैं उसे की स्थान के Ryzen 6 3600 तक लाया। फिर उन्होंने अपने आप को समझाया और ये करा, वो 3600X पे आए। फिर मेरे दिमाग में आया यार ये चक्कर क्या है, ऐसा क्यों हो रहा है। Ryzen 6 3600 की एक्स की इतनी सेल थी भाई साहब, मतलब इंटेल के प्रोसेसर दिखे ही नहीं, ऐसे बिके भाई, पागलों की तरह बिके हैं ये प्रोसेसर। तो मेरा सोचना ये था कि यार ऐसा क्या, वो ही मेरी समझ नहीं आया। तो भाई यही सारी चीज़ें हैं, तो तुम्हें हमें ध्यान देनी चाहिए, पर हमने ध्यान नहीं दी। मेरे हिसाब से Ryzen 3600 जो है वो तुम्हें ज़्यादा बेटर वैल्यू प्रोवाइड करता है on the price which it comes. और प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो देखें तो भाई मेरे हिसाब से Ryzen 5 3600 तुम्हें बाय करना चाहिए। और जो तुम्हारा वो बचता हुआ पैसा है उसे तुम भाई किसी और चीज़ में लगाओ, चाहे तो तुम एक नॉर्मल सा कूलर ले लो, एयर कूलर ले लो, वरना तो एसएसडी बाय कर सकते हो, तुम रैम बाय कर सकते हो। भाई अगर देखो बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की रैम नहीं, भले ही तुम छब्बीस सौ छियासठ मेगाहर्ट्ज़ की तो बाई कर ही लोगे, मतलब ट्वेंटी सिक्स सिक्सटी मेगाहर्ट्ज़ की तो बाई कर ही लोगे। और मेरे हिसाब से वो वर्थ है भाई तुम, क्योंकि multi core में अगर तुम रेंडरिंग वेंडरिंग करने वाले हो ना, तो भाई वो वर्थ बैठेगा तुम्हें रैम में करना, क्योंकि आगे भी कई चीज़ें होंगी जहाँ पे वो तुम्हें आ, मतलब मदद करेगा। बट प्रोसेसर में इस चीज़ के लिए देना मेरे हिसाब से कोई तुक नहीं बनता। हालांकि ओवरक्लॉकिंग सब नहीं करते हैं भाई, कितने लोग करते हैं बताओ, मोस्ट ऑफ द तो ये सोच के नहीं करते कि यार यार फट खराब हो जाएगा, ये हो जाएगा, फलाना डैम का, हालांकि कुछ नहीं होता, बट फिर भी।
तो ओवरऑल मेरा कंक्लूजन ये है कि अगर आप राइजन खींच तान के बजट बढ़ा रहे हो तो Ryzen 5 जो 3600X है उसके साथ मत जाना, अगर खींच तान के आ रहे हो तो। अगर आप देखो फिर भी चुल है, बढ़ानी है तो भाई खरीदो, कोई दिक्कत नहीं, किसे मेरा मेरा क्या जाता है, पैसा तुम्हारा, तुम्हारा डिसीजन भाई। लेकिन मेरा मानना ये है कि तुम अगर Ryzen 5 3600 भी खरीद रहे हो तो वो एनफ है। अगर तुम्हें खरीदना ही है तो तुम Ryzen 7 के साथ जा सकते हो, उसमें तुम्हें Ryzen 7 यानी 2700X के साथ जा सकते हो, वो भी तुम्हें 18 19 18 19 20 ऐसे ही पड़ेगा, बट वो वर्थ कहलाएगा यार तुम्हें Ryzen 5 3600X के बजाय खरीदने पे। हालांकि बहुत बेहतरीन प्रोसेसर था भाई Ryzen 5 30, Ryzen 7 2700X भी, क्योंकि अब तो अपडेट्स आ गए तो और ज़्यादा स्टेबल हो चुका है। पहले मेमोरी मतलब स्टेब मतलब मेमोरी कंपैटिबल इशू थे, पर अब नहीं है। तो यही थी कुछ आज की वीडियो यार। Hope you all your doubts will clear, भाई सारे डाउट्स क्लियर हो गए। अगर अभी भी कोई डाउट है तो you can DM me on Instagram, और तुम जाके भाई मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो फॉर the more updates. और हम ऐसी पीसी रिलेटेड कंटेंट वीडियोस डालते रहेंगे। Till then subscribe to our channel to get more awesome PC related content. तब तक के लिए मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में। Till then good bye.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.